Hello guys welcome back to my channel. तो आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है हीप ट्रीज। तो आज की वीडियो में हमने कौन से कंटेंट कवर करना है, लाइक like आज हम देखेंगे हीप ट्री क्या होती है, देन उसकी एरे रिप्रेजेंटेशन, और हीप ट्री पे हम दो ऑपरेशन देखेंगे, इंसर्शन और डिलीशन। तो ये दोनों ऑपरेशन जो है मैं आपको परफॉर्म करके बताऊंगी हीप ट्री के ऊपर। तो हम चलते हैं, सबसे पहले देखते हैं हीप ट्री क्या होती है। So a heap tree is a complete binary tree. Heaps are useful data structure for designing efficient sorting algorithms. कहते हैं हीप हीप ट्री जो है एक कंप्लीट Binary Tree को आप हीप ट्री कहते हैं। Basically there are two types of heap. दो तरह के हीप्स हमारे पास हैं, एक होती है मैक्स हीप, दूसरी होती है मिन हीप। मैक्स हीप वो जिसका रूट नोड सबसे बड़ा होता है अपने बाकी चाइल्ड से, और मिन हीप वो जिसका रूट नोड सबसे छोटा होता है अपने बाकी चाइल्ड से। आप इस तरह से एग्जांपल में देख सकते हैं। यहाँ पे जो मैक्स हीप में जो 80 है वो सबसे बड़ी है अपने चाइल्ड्स के अकॉर्डिंग, पेरेंट नोड जो है वो सबसे बड़ी है। यहाँ पे आप देखें मिन हीप में तो पेरेंट नोड है वो सबसे ज़्यादा स्मॉलेस्ट वैल्यू कंटेन करती है। तो इस तरफ है मैक्स हीप, दूसरी तरफ है मिन हीप। आप इसके एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन मैं आपको दिखाती हूँ। लाइक अगर आपके पास एक नोड एन है तो all nodes will be less than and equal to node n, और all nodes are less than and equal to n. Basically ये मैक्स हीप का स्ट्रक्चर है कि सारे जो वैल्यूज़ होंगे वो नोड से छोटे होंगे और जो नोड वैल्यू है वो बड़ी होगी। उसी तरह से मिन हीप में ये ग्रेटर देन आ जाएगा, all nodes are greater than and equal to n, तो वो मिन हीप का केस बन जाएगा। इसकी एग्जांपल आप देखें मैक्स हीप की। और हमारे पास जो 80 है वो हमारा टॉप पे है, सबसे ग्रेटेस्ट एलिमेंट इस पूरे ट्री के अंदर, इस पूरे हीप ट्री के अंदर 80 है रूट नोड पे, तो इस ट्री को हम हीप ट्री कहेंगे। अब हम चलते हैं हमारी array representation of heap tree. अब एरे की रिप्रेजेंटेशंस पड़ी हैं, लाइक किस तरह से आप रिप्रेजेंट करेंगे। आप पहले ए को मेंशन करेंगे, उसके बाद लेवल वाइज आप बी और सी को मेंशन करेंगे, फिर डी ई एफ और जी को मेंशन करेंगे, उसके बाद एच और आई को मेंशन करेंगे। अब यहाँ पे जो इनके चाइल्ड्स नहीं हैं उन चाइल्ड्स के लिए जो आपके स्पेसेस हैं आप वहाँ पे शो करेंगे। तो यहाँ पे कुछ छः ब्लैंक स्पेसेस हैं ताकि ई एफ और जी के अगर फर्दर चाइल्ड्स अटैच हों तो इस एरे में आके फिट हो जाए। तो इस तरह से जो हीप को, हीप ट्री को हम एरे रिप्रेजेंटेशन में इस तरह से देखते हैं। चलते हैं इसका ऑपरेशन की तरफ, insertion operation on heap tree. और इस ये वाला ऑपरेशन जो है मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ कि जब मैं हीप सॉर्ट करा रही थी, आप वो आई बटन पे क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं।
मैं इंसर्शन लेकिन इसमें फिर से क्लियर करूँगी। वाइल सॉर्टिंग मैंने हीप सॉर्ट जब कराया था तो मैंने बताया था, लेकिन फिर भी एक बार अब देखते हैं। तो सबसे पहला जो एलिमेंट है वो है फोर्टीन तो सबसे पहले हीप ट्री में जो है फोर्टीन आएगा। फोर्टीन के बाद सेकंड एलिमेंट जो है उसके लेफ़्ट साइड पे फिफ्टी सेवन अटैच होगा। अब यहाँ पे हमने कहा हम मैक्स हीप बना रहे हैं तो हम कह रहे हैं कि हमारा एलिमेंट जो है रूट नोड पे सबसे बड़ा होगा तो यहाँ पे होगा स्वैपिंग मीन्स इंटरचेंज होगा 57 की जगह 14 और 47 की जगह 57 तो हम हीप को रिबिल्ड करेंगे। हमने हीप रिबिल्ड किया। अब इसका जो सेकंड चाइल्ड है वो होगा हमारा नेक्स्ट एलिमेंट जो कि है 63 अब यहाँ पे जो है 63 इंसर्ट हो गया, लेकिन फिर से यहाँ पे रूल की वायलेशन हो रही है because 63 बड़ी है, बड़ी टर्म है तो इसको कहाँ जाना चाहिए? इसको होना चाहिए रूट पे तो दोबारा से यहाँ पे इंटरचेंज हम परफॉर्म करेंगे तो 63 रूट पे, हमारे लेफ़्ट पे 14 और राइट में जो है 57 अटैच हो जाएगी। नेक्स्ट एलिमेंट है 29 तो अब हम 29 को अटैच करेंगे तो 29 अटैच हो गए हमारी यहाँ पे तो 16, 14 और 57 एज इट इज़ 14 के लेफ़्ट साइड पे 29 जो है अटैच होगी, लेकिन अब 29 जो है बड़ी आती है वैल्यूज़ तो यहाँ पे क्या होगी, स्वैपिंग परफॉर्म करी जाएगी। तो दोबारा हम ट्री को जब रिबिल्ड करेंगे तो 29 ऊपर और 14 जो है वो नीचे लग जाएगा। तो इस तरह से 29 जो है ट्री में इंसर्ट हो गया। नेक्स्ट एलिमेंट है हमारा 33। अब 33 जो है हमारे 29 के राइट साइड में लगेगा यहाँ पे। तो अब नेक्स्ट देखें तो बाकी जो सेम ट्री हमने जो बनाई है वो अभी तक यहाँ और ये आ गई 33। लेकिन अब 33 जो है बड़ी है, रूट नोड बड़ा होता है, दैट्स वाई आपने क्या करना है, आपने फिर से यहाँ पे स्वैपिंग को जो है वो परफॉर्म करना है। तो 63, 33, 57 और 14 और 29 और हमारी जो रीबिल्ट ट्री है वो कुछ इस तरह से बन गई। नेक्स्ट एलिमेंट है 17, तो 17 जो है हमारा नेक्स्ट के पास जाएगा, मतलब 57 के लेफ़्ट साइड पे आके प्लेस हो जाएगी और ये हमारा इस तरह से 17 जो है उसके लेफ़्ट साइड पे आके लग गई। वैल्यूज़ बिल्कुल ठीक है, उससे स्मॉलेस्ट है तो यहाँ पे इंटरचेंज की ज़रूरत नहीं। नेक्स्ट एलिमेंट है 55 और 55 को जो है हम वहाँ पे 57 के साइड पे ला के प्लेस कर देंगे। तो इस तरह से जो आपकी हीप ट्री है वो बन के तैयार है। आप देख सकते हैं कि हर एक नोड का बेसिकली दो चाइल्ड है, तो एक कंप्लीट Binary ट्री जो है ये बना रही है, because heap tree हमने यही कहा, हीप क्या होती है, कंप्लीट Binary ट्री है। कंडीशन वन इसमें यही है कि बस इसकी जो रूट नोड है वो या तो सबसे बड़ी ग्रेटेस्ट वैल्यू हो या सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू हो, डिपेंड करती है मैक्स हीप है या मिन हीप है, ठीक है। तो इस तरह से जो आप है इंसर्शन को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। ये ऑलरेडी मैंने ये एग्जांपल अपने सॉर्टिंग में डिस्कस करी थी, लेकिन उसके बावजूद मैंने यहाँ पे दोबारा बताया आपको। नेक्स्ट है हम डिलीशन देखते हैं, आप डिलीशन किस तरह से परफॉर्म करते हैं। लाइक मैं डिलीशन आपको 63 की बताऊंगी कि आपने 63 को नोट को किस तरह से आप डिलीट जो है वो कर सकते हैं। तो इसकी एरे रिप्रेजेंटेशन बिल्कुल लिखी हुई है, लाइक 63, 33, 57, 14, 29।
सेवनटीन और फिफ्टी फाइव जो वाली ट्री हम अभी बना के हटे हैं, हमने जो ट्री बिल्ड करी है, उसी में हम एक नोड को डिलीट करके देखेंगे, ठीक है? तो अब हम चलते हैं लाइक आप डिलीट करेंगे तो यहाँ पे डिलीशन में होगा ये। अगर आप 63 डिलीट करना चाहते हैं तो 63 जब आप डिलीट करेंगे तो आप क्या करेंगे, लास्ट वाले एलिमेंट को जो है 63 के साथ आप इंटरचेंज करेंगे और 63 जो होगा वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। मींस 55 जो है 63 की जगह आ जाएगा और 63 जो है वो 55 की जगह पे आके अपने आप जो है डिलीट हो जाएगा। मीन्स 55 जो है हम 63 की जगह पे इसको यहाँ प्लेस करेंगे और 55 जो है यहाँ से हमारे पास हमारे रूट नोड पे आ जाएगा, मतलब 55 ऊपर चला जाएगा। तो इस तरह से आप जो है हीप परफॉर्म करते हैं। अब आपने यहाँ पे देखना है कि क्या आपकी जो रूट नोड है वो सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट वैल्यू कंटेन कर रही है या नहीं कर रही। तो आप देखिए 55 तो यहाँ पे ग्रेटेस्ट है, लेकिन 55 से भी ज़्यादा बड़ी एक वैल्यू है हमारे पास 57। तो हमारी जो हीप ट्री है वो बैलेंस्ड अभी नहीं है। तो 57 को आपको क्या करना पड़ेगा, 55 के साथ इंटरचेंज करना पड़ेगा ताकि ये आपस में इंटरचेंज हो जाए और ये हमारी हीप ट्री जो मैक्स हीप ट्री थी वो अपनी फॉर्म में आ जाए। तो इस तरह से हम 55 और 57 को आपस में इंटरचेंज कर देंगे और वैल्यूज़ को इस तरह से लिख लेंगे। तो हमारी जो डिलीशन के बाद जो ट्री बनेगी वो ये वाली बनेगी, लाइक 57 सबसे ऊपर, देन उसके बाद बाकी सारी नोट्स, ठीक है। तो डिलीशन कुछ इस तरह से परफॉर्म होंगी। क्या होगा, बस नीचे वाली वैल्यूज़ के साथ आपने क्या करना है, उसको फर्स्ट वैल्यू जो हमारे पास जिस नोड को डिलीट करना है आपने लास्ट वैल्यू के साथ एक्सचेंज कर देनी है। फिर देखनी है कि आप वो मेन हीप का क्राइटेरिया या मैक्स हीप का क्राइटेरिया जो है वो फॉलो कर रहा है। अगर वो नहीं कर रहा तो आपने उसमें स्वैपिंग परफॉर्म करनी है, अगर वो कर रहा है तो फिर आप बिल्कुल ठीक ही है। तो इस तरह से हम डिलीशन को परफॉर्म करते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। So thank you everyone for watching. I hope आपको हीप ट्री का कंसेप्ट जो है वो समझ में आया होगा, इंसर्शन और डिलीशन आपको समझ में आई होगी। So thank you everyone for watching.